हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पे। तो आज हम बात करेंगे सीपीसी के अंतर्गत Decree के बारे में। Decree यानी इसको हिंदी में बोल सकते हैं आप आज्ञप्ति, आज्ञप्ति भी इसको बोला जाता है। तो Decree के बारे में हम पहले भी लेक्चर बना चुके हैं, ठीक है, जिसमें कुछ लोगों को डाउट है कि Decree होती क्या है, तो उसी के बारे में हम कुछ डिस्कस करेंगे कि Decree क्या होती है, ठीक है ना, कितने प्रकार की होती है, निर्णय और Decree में क्या अंतर है, क्या निर्णय ही Decree है, ये सारी क्वेश्चन को हम आज की क्लास में पूरा डिटेल में समझेंगे, ठीक है, और आसानी से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन Decree के बारे में।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो हमारे सीपीसी में Decree को परिभाषित किया गया है धारा दो की उपधारा दो में, ठीक है। तो Decree की यहाँ पे परिभाषा है, लेकिन Decree को समझने से पहले आपको निर्णय समझना होगा कि निर्णय क्या कहलाता है। तो ये निर्णय आपको कहाँ पे डिफाइन किया गया है, सेक्शन टू के क्लॉज नाइन यानी कि सब सेक्शन नाइन में निर्णय को परिभाषित किया है कि judgement क्या होता है। तो यहाँ पे बस इतना ही बताया गया है कि निर्णय से न्यायाधीश द्वारा Decree या आदेश के आधारों का कथन अभिप्रेत है, बस इतना आपके बी आर एक्ट में लिखा होगा, ठीक है। तो निर्णय का मतलब क्या होता है कि जो Decree दी जाती है, मतलब पहले निर्णय आता है, पहले आपका क्या आएगा, एक judgement आता है, और उसी के उसमें क्या होते हैं, जो Decree तैयार की जाएगी तो उसके क्या आधार होंगे, ठीक है ना, उसके क्या स्टेटमेंट होंगे, वो सारी चीज़ें उसमें लिखी होती है निर्णय में। तो ये कहलाता है आपका निर्णय। अब सीपीसी में जैसे अपील होती है तो यहाँ पर अपील होती है जो निर्णय की अपील नहीं होती, वो किसकी अपील होती है, एक Decree की अपील होती है। यानी कि यहाँ पे क्या किया जाता है, निर्णय का निष्पादन नहीं करवाया जाता है, बल्कि Decree का यहाँ पे निष्पादन करवाया जाता है। जब Decree दे दी जाती है तब उसका यहाँ पे निष्पादन करवाया जाता है। तो पहले क्या किया जाता है, एक निर्णय तैयार किया जाता है, उसमें सारे पॉइंट्स लिखे जाते हैं, सारे जो कथन लिखे जाते हैं, सारे आधार लिखे जाते हैं, जिस जिसके आधार पर क्या किया जा सकता है, जो आधार है उसके अकॉर्डिंग आपका Decree तैयार की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे Decree तैयार करने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है कि निर्णय होना चाहिए, और निर्णय के लिए क्या होना चाहिए कि कोई सिविल सूट होना चाहिए, ठीक है। तो सिविल सूट जब यहाँ पे आएगा, इसको निर्णय होता है, उसके बाद क्या होता है, Decree होती है। अब निर्णय कितने दिन में किया जाता है, तो यहाँ पर जैसे सीआरपीसी देखेंगे तो सीआरपीसी में कोई ऐसा डेट फिक्स नहीं है कि कब निर्णय दिया जाएगा। वहाँ पे लिखा है कि तुरंत दिया जा सकता है या फिर कोई अन्य डेट में दिया जा सकता है, लेकिन यहाँ पे एक फिक्स कर दिया गया है कि ऑर्डर ट्वेंटी देखेंगे, ऑर्डर ट्वेंटी रूल वन में, तो वहाँ पे ऑर्डर ट्वेंटी के रूल वन में बताया गया है कि आप जब निर्णय दिया जाएगा तो निर्णय कब दिया जाएगा, या तो तुरंत दिया जाएगा, ठीक है ना, पहली कंडीशन या तो उसी समय दिए दिया जाएगा, या फिर तीस दिन के भीतर, यानी कि उस टाइम पे नहीं दिया जा रहा है, जब निर्णय, जब सुनवाई पूरी हो चुकी है और निर्णय उस टाइम पे नहीं दिया जा रहा है, तो कितने दिन, तीस दिन का टाइम रहता है, तीस दिन के भीतर आपको निर्णय देना होगा।
लेकिन यदि कुछ अपवादित दशाएं हैं तो वहाँ पर अपवादित दिशाओं में यानी कि कुछ विशेष परिस्थितियाँ होती हैं जिसके कारण तीस दिन में भी यहाँ पर निर्णय नहीं दिया जा सकता, तब वहाँ पे उसी में बताया गया कि साठ दिन, यानी कि साठ दिन तक के अंदर आपको देना होगा निर्णय, ठीक है। तो किसको देना होगा, जो न्यायालय, न्यायालय ही देगा निर्णय, ठीक है। तो उसी के आधार पर यहाँ पे बता दिया गया है। तो आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं Decree पर निर्णय को, ठीक है ना। कहाँ पे परिभाषित किया गया है, दो, दो नौ, यानी धारा दो के उपधारा नौ में। और यहाँ से इंटरलिंक कर सकते हैं कौन सा, ऑर्डर ट्वेंटी का रूल वन, ठीक है, जहाँ पे तीस दिन और साठ दिन का प्रोविजन बताया गया है। अब यहाँ पे ये निर्णय तो हो गया। अब निर्णय के आधार पर क्या होता है कि जो निर्णय में आधार दिए जाते हैं, जो पॉइंट्स होते हैं, उसी के आधार पर Decree होती है। तो Decree या तो प्रारंभिक होगी या अंतिम हो सकती है, ठीक है। तो तीन प्रकार की Decree हो सकती है। तो यहाँ पे कितने दो बताई गई है, प्रारंभिक या अंतिम, और एक होता है अंशतः प्रारंभिक और अंशतः अंतिम, ठीक है। तो यहाँ पे तीन प्रकार की Decree होती है। तो मेन कौन कौन सी है, मेन दो ही है यहाँ पर, एक तो प्रारंभिक Decree हो गई और एक आपकी अंतिम Decree हो जाती है। अब इसको बी आर एक्ट में देखते हैं। तो बी आर एक्ट में Decree की परिभाषा क्या है कि ऐसे न्याय निर्णयन की प्रारूपिक अभिव्यक्ति अभिप्रेत है। न्याय निर्णयन का मतलब क्या होता है, न्याय निर्णयन का मतलब है कि जो जुडिशियल आपका ऑर्डर होता है, ठीक है, तो जो जुडिशियल ऑर्डर होता है उसकी एक प्रारूपिक अभिव्यक्ति होती है, ठीक है, फॉर्मल एक्सप्रेशन। यहाँ पे इनफॉर्मल एक्सप्रेशन नहीं आएगी, जो अनुचित रूप से जो टीका टिप्पणी की जाती थी वो सारी चीज़ें यहाँ पर नहीं आती। तो जो प्रारूपिक अभिव्यक्ति होती है, ठीक है, न्यायालय की, न्याय निर्णयन की, तो वो अभिप्रेत है यहाँ पे Decree. जहाँ तक कि वह उससे अभिव्यक्त करने वाले न्यायालय से संबंधित है, यानी कि यह न्यायालय से संबंधित ही होना चाहिए, यानी जहाँ पे केस चल रहा है, आपका सिविल सूट चल रहा है, वहीं पे जो न्याय निर्णय हुआ है और किसके बारे में हुआ है, प्रारूपिक अभिव्यक्ति यानी कि फॉर्मल एक्सप्रेशन के बारे में हुआ है। और फॉर्मल एक्सप्रेशन कौन कर रहा है, वो न्यायालय ही कर रहा है, जो संबंधित न्यायालय है। वाद में के सभी या किन्हीं विवादग्रस्त विषयों, विषयों के संबंध में पक्षकारों के अधिकारों का निश्चायक रूप से अवधारण करता है। यानी कि निर्णय में जो दिया गया था उसमें कुछ आधार बताए गए थे, ठीक है। तो निर्णय में जो आधार बताए गए थे वो उसके आधार पर क्या किया जाता है, Decree तैयार की जाती है। अब Decree जब तैयार की जाती है तो जो पार्टीज होती है ना, जो पक्षकार होते हैं, उनके राइट्स डिसाइड किए जाते हैं। आप सिविल सूट क्यों लगाते हैं, क्योंकि आपका राइट इन्फ्रिंज हुआ है, ठीक है ना, उल्लंघन हुआ है आपके राइट्स का, किसी ने वायलेट किया है अपने राइट को, ठीक है। तो वहाँ पे आप क्या होता है, अपने राइट्स को पाने के लिए आप सिविल सूट फाइल करते हो। अब वहाँ पे जब निर्णय होता है उसमें सारे आधार लिखे जाते हैं, और उसके बाद क्या होता है कि यहाँ पर जो भी आधार लिखेंगे उसके जो प्रारूपिक अभिव्यक्ति है उसी के आधार पर वहाँ पे निर्णय होता है, न्याय निर्णय होता है, और यहाँ पे Decree तैयार की जाती है, ठीक है। तो जो विवादग्रस्त विषय हैं तो उसी विषय के बारे में पक्षकारों के अधिकारों का क्या किया जाता है, एक कंक्लूसिवली डिसाइड किया जाता है या निश्चायक रूप से अवधारित किया जाता है।
और वह या तो प्रारंभिक या अंतिम हो सकेगी। यानी कि जो Decree है वो कैसे होगी, या तो प्रारंभिक होगी या अंतिम होगी। तो सब यहाँ पे बेसिक में बात करें संक्षिप्त में, ठीक है ना, समरी में बात करें तो यहाँ पे Decree का मतलब क्या होता है कि ऐसे न्याय निर्णयन जो प्रारूपिक अभिव्यक्ति हो, यानी कि फॉर्मल एक्सप्रेशन हो, ठीक है, और न्याय निर्णयन होना चाहिए। और किसके द्वारा होना चाहिए, उसी न्यायालय के द्वारा जो जिस न्यायालय में सिविल सूट चल रहा है, ठीक है, और किसके बारे में होना चाहिए इस ये Decree यानी न्याय निर्णयन। तो जो विवादग्रस्त विषय यानी जो पक्षकारों के राइट्स थे उनको डिसाइड करने के लिए, जो विवादग्रस्त विषय थे उन सभी को डिसाइड करने के बाद जो निश्चायक रूप से कथन आए हैं, ठीक है, जो निर्णय आए, जो फाइंडिंग आई है, उसी के आधार पर क्या किया जाता है, Decree दी जाती है। अब Decree दो तरह की होती है, एक तो प्राइमरी, ठीक है ना, या और एक होती है अंतिम Decree, यानी प्रारंभिक Decree और अंतिम Decree. ये बात हो गई आपकी। अब इसके बाद यहाँ पे बात करें तो इसमें क्या-क्या शामिल होता है इस Decree में, ठीक है। प्रारंभिक और अंतिम Decree हम आगे डिस्कस करेंगे क्या होती है, ठीक है ना। हम यहाँ पे अभी बेयर एक्ट की बात करते हैं, बेयर एक्ट में अभी क्या लिखा है, और यहाँ पे यह समझा जाएगा कि उसके अंतर्गत वाद पत्र का नामंजूर किया जाना और 144 के भीतर किसी प्रश्न का अवधारण आता है। अब यानी कि जो प्रारंभिक और अंतिम Decree तो है, ठीक है ना, तो Decree के अंतर्गत और भी क्या-क्या चीज़ें शामिल होगी। तो पहला चीज़ तो आता है आपका जो वाद पत्र का नामंजूर किया जाना, यानी कि जो प्लेंट होती है सात ग्यारह में, ठीक है, जो ऑर्डर सेवन है रूल इलेवन में जो प्लेंट होता है उसको नाम, जब कोई प्लेंट आता है ना यानी न्यायालय के सामने जो वाद पत्र दाखिल किया जाता है तो न्यायालय देखता है कि जो वाद पत्र आया है उसी के आधार पर न्यायालय को ऐसे अधिकार है कि उसको चला सकता है, न्यायालय की अधिकारिता है, या फिर वाद का मूल्यांकन सही प्रकार से किया गया है या फिर नहीं है, स्टाम्पित है कि नहीं है, ये सारी चीज़ें देखी जाती है। तो जो आप देखेंगे ऑर्डर सेवन रूल इलेवन, तो वहाँ पे छः क्लॉज दिए गए हैं, तो उन आधार पर क्या किया जाता है, अगर वो चीज़ें फुलफिल नहीं होगी तो क्या किया जा सकता है, आपके प्लेंट को डिसमिस कर दिया जाता है, रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो वही चीज़ अगर जो रिजेक्शन है ना वो आपका Decree के अंतर्गत आएगा, यानी उसको भी Decree माना जाएगा। और एक, एक आता है 144, यानी कि 144 के तहत भी जो यहाँ पे जिस प्रश्न का अवधारण किया जाता है ना वो भी क्या किया जाएगा, वो उसको भी Decree के रूप में माना जाता है। अब ये दो चीज़ें शामिल होगी। अब इसमें शामिल क्या क्या नहीं है, अब ये भी देखना पड़ेगा ना, क्योंकि Decree में तो हमने देख लिया Decree क्या होती है, ठीक है, प्रारूपिक अभिव्यक्ति होती है किसकी, न्याय निर्णय की। और उसमें क्या होता है, उसमें यह होता है आपका कि जो विवादग्रस्त विषय हैं पक्षकार, पक्षकारों के उसमें राइट बने हुए हैं, ठीक है, तो उस राइट को अवधारित करने के लिए क्या किया जाता है, Decree दी जाती है। तो यहाँ पर इसके अंदर क्या क्या शामिल नहीं है, दो चीज़ें तो शामिल है, लेकिन और शामिल क्या नहीं है कि कोई ऐसा न्याय निर्णय जिसकी अपील आदेश की अपील की भांति होती है, ठीक है, यानी कि कोई ऐसा निर्णय दिया जा रहा है जिसकी अपील कैसी होती है, Decree के रूप में अपील नहीं होती, लेकिन उसकी अपील कैसी होती है, आदेश की अपील की भांति होती है। आदेश की अपील कहाँ पे बताई गई है, आप देखेंगे तो ऑर्डर 41, ठीक है ना, ऑर्डर 41 का रूल 1, तो यहाँ पे बताया गया है, सॉरी ऑर्डर 43, ठीक है, ऑर्डर 43 रूल 1 में बताया गया है कि कौन-कौन से जो ऐसे आदेश हैं जिनकी अपील हो सकती है। उसके अलावा आप देखेंगे तो, अ, सेक्शन 104, ठीक है, 104 में बताया गया है कि कौन से आदेश की अपील होगी, ठीक है। लेकिन 43 के रूल 1 में देखेंगे वहाँ पे बहुत सारे ऑर्डर्स बताए गए हैं, ऑर्डर्स बताए गए हैं, रूल्स बताए गए। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इस ऑर्डर 7 का रूल 10 है, ठीक है, ऑर्डर 9 का रूल 9 और रूल 13 है, ऑर्डर 11 का रूल 21 है। ये ऐसे बहुत सारे ऑर्डर्स बताए गए हैं। तो वो चीज़ क्या होगी, यहाँ पे Decree के अंतर्गत नहीं आती है। दूसरी चीज़ इसमें एक और आता है कि व्यतिक्रम, यानी कि यदि किसी ने डिफ़ॉल्ट किया है और डिफ़ॉल्ट करने के कारण वो जो आपका जो केस है, जो वाद है, वो खारिज हो गया है, तब यहाँ पर क्या है कि उसको यहाँ पे शामिल नहीं किया जाएगा, वो Decree के रूप में नहीं माना जाएगा, यानी डिसमिसल को क्या है यहाँ पे Decree नहीं माना जाएगा। पहला तो है कि आदेश की अपील की भांति होती है, वो उसको नहीं किया जाएगा, और दूसरा क्या है डिफ़ॉल्ट पे ये होता है, वो चीज़ नहीं होगी। I hope आपकी Decree समझ में आई होगी कि Decree क्या होती है, ठीक है। अब यहाँ पे एक स्पष्टीकरण है, Decree प्रारंभिक तब होती है जब बाद के पूर्ण रूप से निपटने के पहले दी जाती है, ठीक है, और Decree अंतिम तब होती है जब ऐसा न्याय निर्णय बाद को पूर्ण रूप से निपटा देता है। यानी कि जो प्रारंभिक Decree होती है ना, वो कौन सी होती है, जब जो वाद चल रहा है, जो सिविल सूट दाखिल किया गया है, उसमें कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं, जैसे 5 पॉइंट्स उसमें दिए गए थे, जिसमें से 3 पॉइंट को डिसाइड कर दिया गया है, ठीक है ना, 3 पॉइंट में Decree दे दी गई, तो ये क्या कहलाती है, प्रारंभिक Decree कहलाती है, क्योंकि यहाँ पे अभी, अभी भी 2 पॉइंट बचे हैं जिसको अभी डिसाइड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी क्या है, अंतिम Decree नहीं है। जिस दिन ये 2 पॉइंट भी आ जाएंगे ना, इस, इसको भी डिसाइड कर दिया गया, तो तीन दो पाँच, पाँचों पॉइंट आ जाएंगे, तब यहाँ पे क्या होता है, ऐसा अंतिम Decree कहलाती है। अब यहाँ पे इससे कुछ केस लॉ भी देखते हैं सबसे पहले, उसके बाद इसमें अंतर भी देखेंगे, ठीक है, निर्णय और Decree में। अब यहाँ पे प्रारंभिक Decree, तो प्रारंभिक Decree में एक केस था मूलचंद एवं अन्य बनाम उप निदेशक यानी कि डायरेक्टर चकबंदी, ये 1995 का केस था, जिसमें जो सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड किया था कि इसमें कहा गया था कि हालांकि जो पक्षकार हैं ना, उनके राइट्स को डिसाइड कर लिया जाता है, तो उसमें उसका प्रारंभिक Decree दे दी जाती है, लेकिन कुछ पॉइंट्स ऐसे बच जाते हैं जिसके, जिसको क्या किया जाता है, उसको डिसाइड करना बाकी रहता है, उसको निर्णय लिया जाना भी बाकी होता है, उसको क्या कहा जाता है, ये प्रारंभिक Decree कहा जाता है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है कि जो पेंडिंग केस है ना, उसको भी क्या किया जाता है, उस मुकदमे को छोड़ दिया जाता है, यानी जो अभी अभी जो प्रारंभिक Decree दी गई है वो Decree अंतिम नहीं होगी। क्यों? क्योंकि अभी जो केस है अभी भी पेंडिंग में है, ठीक है। तो यहाँ पे जब तक पेंडिंग में है तो क्या है कि अंतिम Decree अभी तब तक नहीं बनेगी जब तक उस पूरे केस को पूरे टोटली डिस्पोज ऑफ ना किया जाए, अंतिम रूप से डिस्पोज ऑफ ना किया जाए, तब तक यहाँ पे क्या है वो प्रारंभिक Decree बनी रहेगी, ठीक है। ये है आपका प्रारंभिक Decree. अब प्रारंभिक Decree कौन कौन से केस में दिया जा सकता है उसको देखते हैं। अब जैसे कुछ ऑर्डर्स बताए गए हैं, प्रारंभिक Decree कब पारित किया जा सकता है हमें, जैसे प्रशासन के खिलाफ करना है, प्रशासन एडमिनिस्ट्रेटिव वाद है, ठीक है ना, सूट है, जैसे ऑर्डर ट्वेंटी के रूल थर्टीन है। कब्जे और मेजने लाभ यानी कि मीन प्रॉफिट यहाँ पे कहाँ बताया गया है आपका सेक्शन टू का क्लॉज ट्वेल्व यानी कि सब सेक्शन ट्वेल्व में मीन प्रॉफिट बताया गया है, ठीक है। मीन प्रॉफिट क्या होता है वो पहले डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं वहाँ पे जाके। तो ये हो गया आपका। दूसरा चीज़ आता है साझेदारी विघटन, यानी कि जब पार्टनरशिप होती है उसके विघटन में यानी कि जो डिजॉल्व हो जाती है उसके बाद हमें क्या किया जा सकता है, ऑर्डर ट्वेंटी रूल फिफ्टीन के अंतर्गत प्रारंभिक जो Decree है, ठीक है ना, विभाजन यानी पार्टीशन अलग कब्जे के लिए बाद लाया जाता है, उसमें ऑर्डर ट्वेंटी रूल एटीन। गिरवी रखी संपत्ति की बिक्री के संबंध में बात हो तो ऑर्डर थर्टी फोर का रूल फोर है। प्रिंसिपल और एजेंट के बीच खातों के संबंध में यानी कि जो अभिकर्ता है और आपका जो प्रिंसिपल है यानी, ठीक है, तो उसके बीच में खातों के संबंध में कुछ है, ऑर्डर ट्वेंटी का रूल सिक्सटीन है। इसी प्रकार से और भी यहाँ पे बताए गए हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है ना। बंधक मोचन है, मॉर्गेज की जो रिडेम्पशन की जाती है ना, जो प्रॉपर्टी एक्ट के तहत रिडेम की जाती है, उसी के अकॉर्डिंग ऑर्डर थर्टी फोर में रूल सेवन बताया गया है। तो यहाँ पे ऐसे कुछ केसेस हैं और भी चीज़ें हैं, ठीक है ना। यहाँ पे कुछ शॉर्ट में बता दिया है कि प्रारंभिक Decree किस किस में केस में दिया जा सकता है। अब बात करते हैं अंतिम Decree की। अंतिम Decree, ठीक है, जैसे कि दो और दो में यानी कि धारा दो उपधारा दो में कहा गया है कि Decree अंतिम हो सकती है, ठीक है ना। तो वहाँ पे दो चीज़ें बताई गई हैं कि या तो प्रारंभिक हो सकती है या फिर अंतिम हो सकती है। अंतिम कब होगी? जब मामला जो है पूरी तरह से निपटा दिया जाए, ठीक है, जब मामला जो है उसका सुनवाई पूरी हो जाती है और निर्णय लेने के लिए और कुछ नहीं बचता, यानी जितने पॉइंट्स थे डिसाइड करने के लिए सारे पॉइंट्स डिसाइड हो गए, ठीक है। तो अंत में क्या किया जाता है, सभी विवाद मामलों को निपटारा करती है न्यायालय, ठीक है, और तब जारी की जाती है ऐसी क्या है अंतिम Decree, ठीक है। मुकदमे की सभी सुनवाई पूरी हो जाती है और निर्णय लेने के लिए और कुछ भी नहीं बचता है। तो यहाँ पे हो गया। अब एक केस लॉ था, ठीक है, अब शंकर बलवंत, शंकर बलवंत लोखंडे जो डेड, डेड हो चुके हैं, ठीक है, मर चुके थे, उनका केस था वर्सेस चंद्रकांत शंकर लोखंडे। ये 1995 का ही केस है, ठीक है। इस मामले में क्या किया गया था, सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट ने क्या हेल्ड किया था कि एक Decree को निम्नलिखित परिदृश्यों में अंतिम कहा जाता है, ठीक है। तो कुछ यहाँ पे कंडीशन बताई जिसमें क्या कहा जाता है, अंतिम Decree कहा जाता है जब निर्धारित समय के भीतर Decree की अपील नहीं की जाती, यानी कि जब Decree दे दी गई है, ठीक है ना, जैसे आज जैसे मान लीजिए डेट है, ठीक है ना, पच्चीस तारीख है, ठीक है, और पच्चीस तारीख से जितनी भी आगे की अपील करने की डेट रहती है उस डेट में अपील नहीं की जाए, तब वो क्या होता है, जो Decree दी गई है वो फाइनल हो जाती है। दूसरा कि जब Decree सर्वोच्च न्यायालय द्वारा पारित की जाती है, यानी जब सुप्रीम कोर्ट ने Decree पारित कर दी तो वो तो भाई फाइनल ही होगी, अब उसकी अपील तो होगी नहीं कहीं, ठीक है ना, हायर कोर्ट है, सुप्रीम है, तो यहाँ पे ये हो गई। अब तीसरी चीज़ आता है जब न्यायालय को पूर्णतः निस्तारित यानी मान लेता है, जो इस केस जो है उसको पूर्णतः डिस्पोज मान लेता है कि अब उसकी कोई रेमेडी नहीं है, ठीक है ना, उसको अपील होनी नहीं है, कुछ नहीं होना है, तो यहाँ पे क्या मान लिया जाता है कि वह Decree अंतिम हो चुकी है। ये कुछ केस लॉ है, ठीक है। I hope आपको ये पूरा समझ में आया होगा। अब देखते हैं कि निर्णय और Decree में डिफरेंस क्या होता है। तो निर्णय और Decree में अंतर, ठीक है, तो निर्णय जैसे कि पहले ही बता चुका हूँ, निर्णय पहले दिया जाता है उसके बाद Decree आती है, ठीक है। तो पहला अंतर क्या हो गया कि Decree के अंदर टाइप्स होते हैं, ठीक है ना। Decree में क्या होती है, टाइप्स होते हैं, जैसे प्रारंभिक Decree होगी, अंतिम Decree होगी, ये होगी। निर्णय में ऐसा कुछ भी नहीं होता, ठीक है, तो एक ही प्रकार का निर्णय होता है जो न्यायालय देता है। निर्णय पहले सुनाया जाता है और उसके बाद Decree पारित की जाती है। अब Decree पारित करने के बारे में ना थोड़ा आप ऑर्डर से रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो कौन सा ऑर्डर है आपका, तो ऑर्डर ट्वेंटी रूल सिक्स ए, ठीक है ना। एक है आपका ऑर्डर ट्वेंटी रूल सिक्स, जहां पर Decree के अंतर्वस्तु के बारे में बताया गया कि कंटेंट्स ऑफ Decree क्या होगी, ठीक है। और Decree तैयार कब होगी, ये जब निर्णय दिया जाता है उसके पंद्रह दिन के भीतर क्या किया जाती है, Decree तैयार की जाती है न्यायालय के द्वारा। ये रूल सिक्स ए में बताया गया है, ठीक है। रूल सिक्स ए कब जोड़ा गया था, ये आपका जोड़ा गया था नाइनटीन सेवेंटी सिक्स के अमेंडमेंट के द्वारा, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पे तीसरा चीज़ क्या था, Decree न्याय निर्णय का प्रारूपिक अभिव्यक्ति होती है, ठीक है। Decree क्या होती है, न्याय निर्णय, यानी कि निर्णय पहले दिया जा चुका है तो न्याय उस निर्णय का एक प्रारूपिक यानी फॉर्मल एक्सप्रेशन होती है, जहां पर न्यायालय क्या करता है, वाद के सभी या किन्हीं विवादग्रस्त विषयों के संबंध में पक्षकारों के अधिकारों निश्चय रूप से अवधारण करता है, यानी कि जो पक्षकार के राइट्स हैं उसको डिसाइड किया जाता है Decree के अंतर्गत, ठीक है। और निर्णय में क्या होता है, निर्णय में उसके आधार बताए जाते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं, क्या-क्या पॉइंट्स हैं जिसके आधार पर Decree तैयार की जानी है। ये हो गया निर्णय और Decree में अंतर हो गया, ठीक है। अब Decree के आवश्यक तत्व क्या हैं, ठीक है। तो Decree के आवश्यक तत्व कौन-कौन से हैं, पहला तो कोई वाद संसित होना चाहिए। जब सिविल सूट बाद, जब सिविल सूट लगाएंगे, प्लेंट आएगा, उसके बाद रिटर्न स्टेटमेंट आएगा, ये सारी चीज़ें होंगी तभी तो केस चलेगा आगे। जब केस चलेगा तभी तो निर्णय होगा। अब निर्णय होने के लिए क्या होना चाहिए, एक बात होना चाहिए, संसित होना चाहिए। न्यायालय का नया निर्णय होना चाहिए, यानी कि जब बात संसित हुआ है तो न्यायालय का निर्णय तो होगा, ठीक है, जो न्यायिक रूप प्रारूप में अवधारित होगा।
तीसरा आता है कि वाद का निपटारा किया गया हो, यानी कि जो वाद आया है उसका निपटारा किया गया हो तभी तो निर्णय आएगा। विवाद का पूरी तरह से निश्चायक रूप से अवधारण किया गया हो। तो आप देखेंगे जब Decree में वहाँ पर क्या लिखा है, कंक्लूसिवली, यानी कि निश्चायक रूप से उसको डिसाइड किया जाता है, उसके जो राइट्स होते हैं उसको डिसाइड किया जाता है, ठीक है। Decree के न्याय निर्णय का प्रारूपिक अभिव्यक्ति यानी फॉर्मल एक्सप्रेशन होती है, ठीक है। ये चीज़ है आपका Decree के अंतर्गत। अब यहाँ पे जब Decree पारित की जा रही है तो दो लोग आते हैं यहाँ पर, कौन कौन आता है? पहला तो आता है आपका कि Decree होल्डर कौन होता है, और एक होता है आपका judgement डेटर। Decree होल्डर कहाँ पे बताया गया है आपका, जो धारा दो का उपधारा तीन में, ठीक है। तो यहाँ पे बताया गया है कि जिसके पक्ष में Decree पारित की जाती है ना, वो डिक्रीदार कहलाता है। और निर्णीत ऋणी कौन होता है? निर्णीत ऋणी वह होता है, यानी judgement डेटर वह व्यक्ति होता है जिसके विरुद्ध यहाँ पे Decree पारित की गई है, ठीक है ना, जिसके विरुद्ध यहाँ पे निष्पादन योग्य आदेश दिया गया है, वह निर्णीत ऋणी कहलाता है। तो I hope आपको ये पूरा Decree समझ में आया होगा। यदि आपको समझ में आया तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा और सब्सक्राइब करके, ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you so much for watching Legalization Sir.